नमस्कार आप सभी को नवरत्री के पावन परवकी बहुत बहुत शुब कामना हैं कारकम में मेरे साथ उपस्तित देश के ग्रह मंत्री श्री अमित्षाजी राश्ट्रिय मानव अधिकार आयोक के चेर परसन जस्टिस श्री अरुनकुवार मिश्राजी केंद्रिय ग्रह राज्य मंत्री श्री नित्याने राई जी मानव अधिकार आयोक के अन्य सम्मानि सदस्यगान राज्य मानव अधिकारी आयोक के सभी अध्यक्षगान उपस्तित सुप्रिम कोट ने सभी मानिय आदनिय जज्म होदय सदस्यगान UN Agency के सभी प्रतिनिधी, सिविल सोसाइटी से जुड़े साथियों, अन्य सभी महनुभाव, भाई और भेनों आप सभी को राष्ट्रिय मानव अधिकार आयोग के 28 फे स्थापना दिवस की हारदिक बधाई ये आयोजन आजएक ऐसे समय हो रहा है, जब हमारा देश अपनी आजहादी का अम्रित महुत्सव मना रहा है भारत के लिए मानव अधिकारों की प्रेर्णा का, मानव अधिकार के मुल्यों का बहुत बड़ा स्रोत आजहादी के लिए हमारा आंदोलन, हमारा इतिहास है हमने सदियों तक अपने अधिकारों के लिए संगर्ष किया एक राष्ट के रुप में, एक समाज के रुप में, अन्याय अत्याचार का प्रतिरोध किया एक ऐसे समय में, जब पुरी दुनिया विश्व युद्ध की हिंसा में जुलस रही थी भारत ने पूरे विश्व को अधिकार और अहिंसा का मार्क सुजाया हमारे पुजे बापु को देश नहीं, बल्कि पूरा विश्व, मानव अधिकारों और मानवी ये मुल्यों के प्रतिक के रुप में देखता है ये हम सबका सौभाग्य है कि आज अमरुत महुत्सव के जरिये हम मात्मा घांदी के उन मुल्यों और आदर्शों को जीने का संकल्प ले रहे हैं मुझे संतोष है कि राष्ट्रिय मानव अधिकार आयोग भारत के इन नईतिक संकल्पों को ताकत दे रहा है अपना सयोग कर रहा है साथियों भारत आत्मवत्सर्वभूतेशु के महान आदर्शों को संसकारों को लेकर विचारों को लेकर चलने वाला देश है आत्मवत्सर्वभूतेशु याने जैसा मैं हूँ वैसे ही सभी मनुष्य है मानो मानो में जीव जीव में भेद नहीं है जब हम इस विचार को स्विकार करते हैं तो हर तरह की खाई भर जाती है तमाम विवित्ताओं के बावजूत भारत के जन्मानस ने इस विचार को हजारों सालों में जीवन्त बनाए रखा इसलिए सैंक्रों वर्सों की गुलामी के बाद भारत जब आजाद हुआ तो हमारे सम्विधान द्वारा की गई समानता और मौलिक अधिकारों की गोशना उतनी ही सहस्ता से स्विकार हुई साथियों आजाद के बाद भी भारत ने लगाता विश्व को समानता और मानव दिकारों से जुड़े विश्वों पर नया प्रस्पेक्टिव दिया है नया विजन दिया है बीते दशकों में ऐसे कितने ही अवसर विश्व के सामने आये हैं जब दुनिया ब्रमीत हुई है भटकी है लेकिन भारत मानव दिकारों के प्रति हमेशा प्रतिविद्ध रहा है संवेदन सिल रहा है तमाम चुनोतियों के बाद भी हमारी ये आस्ता हमें आस्वस्त करती है कि भारत मानव अधिकारों को सर्वों पर ही रखते हुए एक आदर सबाद के निर्मार का कार्य इसी तरह करता रहेगा साथियों आदेश सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास के मूल मंत्र पर चल रहा है ये एक तरह से मानव अधिकार को सुनिशित करने की ही मुलभावना है अगर सरकार को योजना सुरू करे और उसका लाब कुछ को मिले कुछ को ना मिले तो अधिकार का विश्वास खड़ा होगा ही और इसलिए हम हर योजना का लाब सभी तक पहुँचे इस लक्ष को लेकर चल रहे हैं जब बेधवाव नहीं होता जब पक्षपात नहीं होता पार दर्शिता के साथ काम होता है तो सामान्य मानवी के अधिकार भी सुनिश्चित होते हैं इस पंदर आगस को देश से बात करते हुए मैंने इस बात पर बल दिया है कि अब हमें मुलभूत सुविधाओं को सत प्रतीशत सत प्रतीशत सेचुरेशन तब तक लेकर जाना है ये सत प्रतीशत सेचुरेशन का अभियान समाज की आखरी पंक्ति में जिसका भी हमारे अरुन मिर्शाजी ने उलेक किया आखरी पंक्ति में खड़े उस व्यक्ति के अधिकारों को सुनिशित करने के लिए जिसे पता तक नहीं है कि ये उसका अधिकार है वो कहीं सिकायत करने नहीं जाता किसी आयोग में नहीं जाता अब सरकार गरीब के घर जाकर गरीब को सुविदाओं से जोड रही है साथियों जब देश का एक बड़ा वर्ग अपनी आवश्रत्तों को पुरा करने में ही संगर्सरत रहेगा तो उसके पास अपने अधिकारों और अपनी आकांशाओं के लिए कुछ करने का ना तो समय बचेगा ना उर्जा और ना ही इच्छा शक्ती और हम सब जानते हैं गरीब की जिंदगी में हम अगर बारी के से देखें तो जरूरत ही उसकी जिंदगी होती है और जरूरत की पूर्ती के लिए वो अपना जीवन का पल पल सरीर का कंड कंड खपाता रहता है और जब जरूरते पूरी नहों तब तक तो उसको यह अधिकार के विशे तक वो पहुचनी पाता है जब गरीब अपनी मुलभुत सुविधाओं और जिसका अभी अमीद भाई ने बड़े विस्तार से वर्णन किया जैसे सौचाले बिजली स्वास्त की चिंता इलाज की चिंता इन सबसे जूज रहा हूँ और कोई उसके सामने जाकर उसके अधिकारों के लिस्ट बिनाने लगे तो गरीब सबसे पहले यही पुछेगा कि क्या यह अधिकार उसकी आवशक्ताएं पूरी कर पाएंगे कागेज में दर्ज अधिकारों को गरीब तक पहुचाने के लिए पहले उसकी आवशक्ता की पूर्ति किया जाना बहुत जरूरी है जब आवशक्ताएं पूरी होने लगती है तो गरीब अपनी उर्जा अधिकारों की तरफ लगा सकता है अपने अधिकार मांग सकता है और हम सब इस बात से भी परिचीत है कि जब आवसक्ता पूरी होती है अधिकारों के प्रती सतर्क्ता आती है तो फिर आकांग्षाएं भी उतनी ही तेजी से बढ़ती है यह आकांग्षाएं जितनी प्रबल होती है उतना ही गरीब को गरीबी से बहार निकलने की ताकत मिलती है गरीबी के दुष्चक्र से बहार निकल कर वो अपने सपने पूरे करने की और बढ़ चलता है इसलिए जब गरीब के घर साउचाले बनता है उसके घर बिजली पहुंचती है उसे गैस कनेक्शन मिलता है तो यह सिर्फ एक योजना का उस तक पहुंच रही नहीं होता यह योजनाएं उसकी आवशकता पूरी कर रही है उसे अपने अधिकारों के प्रती जागरुक कर रही है उसमें आकांख्षा जगा रही है साथियों गरीब को मिलने वाली ये सुविधाय उसके जीवन में डिगनीटी ला रही है उसकी गरीबा बढ़ा रही है जो करीब कभी सौच के लिए खुले में जाने को मजबूर था अब गरीब को जब सौचालाई मिलता है तो उसे डिगनीटी भी मिलती है जो करीब कभी बैंक के भीतर जाने की हिमपत नहीं जूटा पाता था उस गरीब का जब जन्दन एकाउं खुलता है तो उसमें होसला आता है उसकी डिगनीटी बढ़ती है जो करीब कभी डेविट कार के बारे में सोच भी नहीं पाता था उस गरीब को जब रूपे कार मिलता है जेब में जब रूपे कार होता है तो उसकी डिगनीटी बढ़ती है जो करीब कभी गैस कनेक्शन के लिए सिफारिशाप और आसरित था उसे जब गर बैठे उजवला कनेक्शन मिलता है तो उसकी dignity बढ़ती है जिन महलाओं को PD दर PD property पर मालिकाना हक नहीं मिलता था जब सरकारी आवास योजना का घर उनके नाम पर होता है तो उन माताओ बहनों की dignity बढ़ती है साथियों, बीते वर्षों में देशने अलग-अलग वर्गों में अलग-अलग स्तर पर हो रहे injustice को भी दूर करने का प्रयास किया है दसकों से मुस्लिम महलाएं तीन तलाग के खिलाब कानून की मांग कर रही थी हमने ट्रीपल तलाग के खिलाब कानून बना कर मुस्लिम महलाओं को नया अथिकार दिया है मुसलिम महलाओं को हज के दौरान महरम की बाद्धेता से मुक्त करने का काम भी हमारी ही सरकार ने किया है साथियों भारत की नाड़ी शक्ति के सामने आजाजी के इतने दस्वकों बाद भी अनेक रुकावटे बनी हुई थी बहुत से सेक्टर्स में उनकी एंट्री पर पावंदी थी महलाओं के साथ इंज़स्टिस हो रहा था आज महलाओं के लिए काम के अनेक सेक्टर्स को खोला गया है वो 24 गंटे सुरक्षा के साथ काम कर सके इसे सुनिस्चित किया जा रहा है दुनिया के बड़े बड़े देश ऐसा नहीं कर पा रहे हैं लेकिन भारत आज करियर वुमेन को 26 हपते की पेड मेटनेटी लीव दे रहा है साथियों जब उस महला को 26 सपता की छुट्टी मिलती है न वो एक प्रकार से वो नवजाद बच्चे के अधिकार की रक्षा करता है उसका अधिकार है उसकी मा के साथ जिन्द की बिताने का वो अधिकार उसको मिलता है शायद अभी तक तो हमारे कानून की किताबों में सारे उल्यक नहीं आये होंगे साथियों, बेटियों की सुरक्षा से जुड़े भी अनेक कानूनी कदम बिते सालों में उठाए गए है देश के साथ सो से अधिक जीलों में वन स्टॉप सेंटर्स चल रहे हैं जहां एक ही जगर पर महिलाओं को मेडिकल साहित, पुलिस सुरक्षा, साइको सोशल काउंसलिंग, कानूनी मदद और अस्थाई आस्रे दिया जाता है महिलाओं के साथ होने वाले अपरादों की जल्द से जल्द सुनवाई हो इसके लिए देश भर में साड़े छैसो से जादा फास्ट ट्रेक कोर्स बनाई गई है रैप जैसे जगर ने अपराद के लिए मौत की सजा का प्रावधान भी किया गया है मेडिकल टर्मिनेशन और प्रेग्नेंसी एक्ट इसमें सौनसोधन करके महिलाओं को अबोर्षन से जुड़ी स्वतंतरता दी गई है सुरक्षित और कानूनी अबोर्षन का रास्ता मिलने से महिलाओं के जीवन पर संकट भी कम हुआ है और प्रतारणा से भी मुक्ति मिली है बच्चों से जुड़े अपरादों पर लगाम लगाने के लिए भी कानूनों को करा किया गया है नई फास्ट ट्रेक कॉर्स बनाई गयी है साथियों हमारे दिव्यांग भाई बहनों की क्या शक्ति है यह हमने हाल के परालंपिक में फिर अनुभव किया है बीते वर्षों में दिव्यांगों को सतक्त करने के लिए भी कानून बनाए गये है उनको नई सुविधाओं से जोड़ा गया है देश भर में हजारों भवनों को सार्वजनिक बसों को रेलवे को दिव्यांगों के लिए सुगम हो लगबक 700 वेबसाइट को दिव्यांगों के अनुकुल तयार करना हो दिव्यांगों की सुविधा के लिए विशे सिक्के जारी करना हो करंसी नोट भी आपको शायद कई लोगों को मालूम नहीं होगा अब जो हमारी नई करंसी है उसमें दिव्यांग अन्य जो प्रग्नियाग चक्षू हमारे भाई बहन है वे उसको सपस करके ये करंसी नोट कितनी कीमत की हैं वो ताय कर सकते हैं ये व्यवस्था की गई है सिक्षा से लेकर स्किल्स से लेकर अनेक संस्तान और विशेश पाठक्रम बना रहा हूँ इस पर बीते वर्सों में बहुत जोर दिया गया है हमारे देश की अनेक भाशाएं हैं अनेक बोलिया हैं और वैसा ही स्वभाव हमारे साइने जीज में था अगर वो गुजरात में जो साइने जीज देखता है माराष्ट में अलग, गोवा में अलग, तमिनाडु में अलग भारत ने इस समस्या का समाधान करने के लिए पूरे देश के लिए एक साइने जीज की ववस्ता की कानूनन की और उसकी प्रिर ट्रेनिंग का यह उनके अधिकारों की चिंता और एक संबेदन सिल अभिगम का परणाम है हाली में ही देश की पहली साइन लेंग्वेज डिक्शनरी और आडियो बुक्ती सुविधा देश के लाखो दिव्यांग बच्चों को दी गई हैं जिससे वे ई-learning से जूर सके इस बार जो नई नेशनल एजूकेशन पॉली से आई है उसमें भी इस बात को विशेश रुप से ध्यान रखा गया है इसी तर ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को भी बहतर सुविधाएं और समान अवसर देने के लिए ट्रांसजेंडर परसंस प्रोटेक्शन अव राइट्स कानून बनाया गया है गुमंतु और अर्थ गुमंतु समुदायों के लिए भी डेवलप्मेंट एंड वेलफर बौर्ट की स्थापना की गयी है लोक अदालोतों के माद्यम से लाखों पुराने केसे इसका निप्टारा होने से अदालोतों का बोज़ भी कम हुआ है और देश वास्यों के भी बहुत मदद मिली है ये सारे प्रयास समाज में हो रहे इन जस्तिस को दूर करने में बड़ी भूमी का निभा रहे है साथियों हमारे देश ने कोरोना की इतनी बड़ी महामारी का सामना किया सदी की इतनी बड़ी आपना जिसके आगे दुनिया के बड़ी बड़ी देश भी डगमगा गए पहले की महामारियों का अनुभव है कि जब इतनी बड़ी आबादी तास्दी आती है इतनी बड़ी आबादी हो तो उसके साथ समाज में अस्तीता भी जन्म लेती है लेकिन देश के सामान्य मानवी के अधिकारों के लिए भारत ने जो गया उसने तमाम आसंकाओं को गलत साबित कर दिया ऐसे कठीन समय में भी भारत ने इस बात का प्रयास किया कि एक भी गरीब को भूखा नहीं रहना पड़े दुनिया के बड़े बड़े देश नहीं कर पा रहे लेकिन आज भी भारत असी करोड लोगों को मुत्य अनाज महिया करा रहा है भारत ने इसी कोरोना काल में गरीबों असहायों बुजुर्गों को सीधे उनके खातों में आर्थिक सहायता दी है प्रवासी समिकों के लिए वन नेशन वन राशनकार की सुविधा भी शुरू की गई है आर्शन के लिए भटकना न पड़े भाई और भेनों मानविय सम्वेदना और सम्वेदन सिल्ता को सर्वों पर ही रखते हुए सब को साथ लेकर चलने के ऐसे प्रयास होने देश के छोटे किसानों को बहुत बल दिया है आज देश के किसान किसी तीसरे से कर्द लेने के लिए मजबूर नहीं है उनके पास किसान सिम्मा निदी की ताकत है फसल भीमा योजना है उन्हें बाजार से जोडने वाली नीतिया है इसका परणाम यह है कि संकड के समय भी देश के किसान रिकार फसल उत्पादन कर रहे है जम्मु कश्मीर और नौर्सिस का उदाहन भी हमारे सामने है इन शेत्रों में आज विकास पहुंच रहा है यहां के लोगों का जीवन सर बहतर बनाने का गंबीरता से प्रयास हो रहा है यह प्रयास मानव अधिकारों को भी उतना ही ससक्त कर रहे है साथियों मानव अधिकारों से जुड़ा एक और पक्ष है जिसकी चर्था मैं आज करना चाहता हूं हाल के वर्षों मैं मानव अधिकार की व्याख्या कुछ लोग अपने अपने तरीके से अपने अपने हीतों को देख कर करने लगे है एक ही प्रकार की किसी घटना में कुछ लोगों को मानव अधिकार का हनन दिखता है और वैसी ही किसी दूसरी गटना में इनी लोगों को मानव अधिकार का हनन नहीं दिखता इस प्रकार की मानसिक्ता भी मानव अधिकार को बहुत ज़्यादा नुक्षान पहुँचाती है मानव अधिकार का बहुत ज़्यादा हनन तब होता है जब उसे राजनितिक रंग से देखा जाता है राजनितिक चसमे से देखा जाता है राजनितिक नफा नुक्षान के तराजू से तोला जाता है इस तरह का सेलेक्टिव व्यवार लोग तंत्र के लिए भी उतना ही नुक्षान दायक है हम देखते हैं कि ऐसे ही selective विहवार करते हुए कुछ लोग मानव अधिकारों के हरन के नाम पर देश की छबी को भी नुक्सान पहुचाने का प्यास करते हैं ऐसे लोगों से भी देश को सतक रहना है साथियों आज जब विश्व में मानव अधिकारों की बात होती है तो उसका केंद्र इंडिविजल राइट्स होते हैं व्यक्ति का रधिकार होते हैं यह होना भी चाहिए क्योंकि व्यक्ति सही समाज का निर्वान होता हुआ और समाज सही राष्ट बनते हैं लेकिन भारत और भारत की पनंपरा ने सद्यों से इस विचार को एक नई उचाई दी है हमारी हाँ सद्यों से सास्त्रों में बार बार इस बात का जिक्र किया जाता है आत्मनह प्रतिकुलानी परेशाम नसमाचारेत यानि जो अपने लिए प्रतिकुल हो वो व्यावार दूसरे किसी भी व्यक्ति के साथ न करें इस कार्थ यही है कि मानव अधिकार केवल अधिकारों से नहीं जुड़ा बलकि यह हमारे कर्तवियों का विशय भी है हम अपने साथ साथ दूसरों के भी अधिकारों की चिंता करें दूसरों के अधिकारों को अपना कर्तविय बनाएं हम हर मानव के साथ समभाव और ममभाव रखें जब समाज में यह सहत्ता आ जाती है तो मानव अधिकार हमारे समाज का जीमन मुल्य बन जाता है अधिकार और कर्तव्य यह दो ऐसी पट्रियां हैं जिन पर मानव विकास और मानव गरीमा की आत्रा आगे बढ़ती है अधिकार जितना आवशक हैं कर्तवे भी उतने ही आवशक है अधिकार और कर्तवे की बात अलग-अलग नहीं होनी चाहिए एक साथ ही की जानी चाहिए ये हम सभी का अनुवव है कि हम जितना कर्तवे पर बल देते हैं उतना ही अधिकार सुनिश्चित होता है इसलिए प्रतेग भारतवासी अपने अधिकारों के प्रती सजग रहने के साथ ही अपने कर्तव्यों को उतनी ही गंबीरता से निभाए इसके लिए भी हम सबने मिल करके निरंतर प्रयास करना पड़ेगा निरंतर प्रेरित करते रहना होगा साथियों ये भारत ही है जिसकी संस्कृती हमें प्रक्रती और परियावरण की चिंता करना भी सिखाती है पाउधे में परमात्मा ये हमारे संस्कार है इसलिए हम केवल भरतवान की चिंता नहीं कर रहे है हम बविश्व को भी साथ लेकर चल रहे हैं हम लगातार विश्व को आने वाली पीडियों के मानव अधिकारों के प्रती भी आगा कर रहे हैं इंटरनेशनल सोलार एलाइंस हो रिन्योबल एनरजी के लिए भारत के लक्ष हो हाइड्रोजन मिशन हो आजबारत सस्टेनेबल लाइफ और इको फ्रेंडली ग्रोथ की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है मैं चाहूंगा कि मानव अधिकारों की दिशा में काम करें हमारे सभी प्रभुद्गन सिविल सुसाइटी के लोग इस दिशा में अपने प्रयासों को बढ़ाए आप सब के प्रयास लोगों को अधिकारों के साथ ही करतव्य भाव की और प्रेदित करेंगे इनी सुबकामराओं के साथ मैं अपनी बात समापत करता हूँ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद